बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल बाज़ की वफ़ादारी चैप्टर जो था उसका आधा रीडिंग हो गया था, यानी आधा पढ़ा दिया गया था। और आज जो है देखिएगा जो उसके रीडिंग बचा हुआ है उसको पढ़ाया जा रहा है। कह रहे हैं अभी थोड़ी देर ना गुजर गुजरी थी कि उसका नौकर आ गया। किस नौकर आ गया। उसने देखा कि उसका मालिक प्यास से बेचैन है और बाज मर, मरा पड़ा है। यहाँ पर है मेरा पड़ा है, हालांकि क्या है, मरा पड़ा है, या नहीं होगा यहाँ पर। नौकर को देखकर मालिक ने कहा, तुम कहाँ रह गए थे, एक गिलास पानी लाओ। नौकर थर्मस से पानी निकालकर अपने मालिक को देना चाहता था कि अमीर आदमी ने गुस्से में कहा, नहीं ये नहीं, पहाड़ के ऊपर जाकर जिस चश्मे से ये ठंडा पानी आ रहा है उस उसमें से भर कर लाओ। कह रहे कि इसमें से नहीं पीऊँगा, कि जहाँ से निकल कर आ रहा है वहाँ से जाओ और वहाँ से ठंडा पानी लेकर आओ। नौकर ऊपर गया तो देखता है कि एक नन्हा सा चश्मा जारी है, उसके नज़दीक जहरीला काला सांप मरा पड़ा है। चश्मे से पानी सांप के मुंह में गिरता है और उसकी राल में शामिल होकर नीचे की तरफ जाता है। ओहो, ये पानी तो बहुत जहरीला है। ये कहता हुआ नौकर वहाँ से उल्टे पाँव वापस हुआ, आकर अपने मालिक से बोला, हुजूर बड़ी खैर हुई, आपने पहाड़ का पानी नहीं पिया। उसने सांप का सारा किस्सा कह सुनाया कि वहाँ जब मैं गया तो देखा हूँ कि एक जहरीला सांप मरा हुआ है और उसी से पानी जज्ब होके आ रहा है, यानी उसी से सुनाया। अमीर आदमी ने खुदा का शुक्र अदा किया। वो देर तक अपनी बेवकूफ़ी पर पछताता रहा, बहुत रोया, मगर अब क्या होता, बाज तो मर चुका था। बच्चों, जब ही जब ही तो कहते हैं कि गुस्सा में अपने आप पर काबू रखना चाहिए और हर काम सोच सोच समझ कर करना चाहिए।